और सूत्रों के हवाले से स्वाक्त एक बड़ी ख़बर आ रही है हटाए जा सकते हैं यूटी के प्रमुख ग्रिह सचिव अर्विंद कुमार सूत्रों के हवाले से बड़ी ख़बर आपको बता रहा हैं यूगी सरकार कई IS और PCS अफसरों के तबाद ले कर सकती है जिसमें से प्रमुख सचिव ग्री और डीजीपी ओंप्रकाश सिंग के बीच जो अनबन चल रही है उससे जुड़ी हुई ये बड़ी ख़बर सूत्रों के हवाले से आ रही है कानुन व्यवस्था को लेकर प्रमुख ग्री सचिव को खटा सकती है योगी सरकार यूपी के प्रमुख ग्री सचिव हटाई जा सकते हैं योगी सरकार कई IS और PCS अफसरों के तबातले कर सकती है प्रमुख सचिव ग्री और डीजीप ओंप्रकाश सिंग के बीच अनबन चल रही है और सूत्रों के हवाले से ही ख़बर है कि कानुन व्यवस्था को लेकर प्रमुख ग्री सचिव को खटाया जा सकता है अरविंद कुमार यूपी के प्रमुख ग्री सचिव जिनने हटाया जा सकता है क्योंकि योगी सरकार अभी कई IS और PCS अफसरों के अधिकारियों के तबातले कर सकती है रही सुत्र बता रहा है कि प्रमुख सचिव ग्री और डीजी पी उप्रकाश्ट सिंग के बीच अनबन चल रही है तो कानुन व्यवस्था को लेकर प्रमुख ग्री सचिव अरविंद कुमार को खटाया जा सकता है यह फिलाल सुत्रों के अवाले से ख़बर आ रही है योगी सरकार कई IAS और PCS अफसरों के अधिकारियों के तबातले कर सकती है जिसमें से अरविंद कुमार जो प्रमुख ग्री सचिव है उनने भी हटाया जा सकता है प्रकास सिंग के बीच अंदर ये अंदर अन्बन चल रही है तनातनी भी है कानून व्यवस्था को लेकर ये एक बड़ा फैसला लिया जा सकता है योगी सरकार कई IAS और PCS अफसरों के तबातले कर सकती है सुत्रों के अवाले से बड़ी खबर आपको बदा रहा है प्रमुख सचिव ग्री और DGP ओम प्रकास के बीच जो है वो अन्बन चल रही है और कानून व्यवस्था को लेकर प्रमुख ग्री सचिव को योगी सरकार हटा सकती है ऐसा सुत्रों के अवाले से जानकारी आ रही है